नमस्कार दोस्तों, pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक खबर निकल के आ रही है पिछले कुछ दिनों से कि Philippines, Philippines जो कंट्री है वो india का dhruv helicopter परचेज करने के लिए थोड़ा अपना इंटरेस्ट शो कर रहा है। अब ये जो dhruv helicopter है, ये एच ए एल द्वारा बनाया जाता है, मतलब india की जो कंपनी एच ए एल है जो डिफेंस में है और बहुत सारे जहाज भारतीय सेना के लिए बना चुकी है, चाहे वो आर्मी हो, चाहे नेवी हो, चाहे एयरफोर्स है। तो एच ए एल का जो dhruv helicopter है उसको Philippines जो है वो ख़रीदने में इंटरेस्ट शो कर रहा है। अब ये जो खबर है ये exam पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जी एस टू में जब हम देखते हैं UppCS का exam देखते हैं, mains का exam देखते हैं, तो उसमें जी एस टू में जो अठारहवां और उन्नीसवां हमारा जो नोटिफिकेशन के हिसाब से कोर्स है, जिसमें India and its relationship with neighbouring countries हो गया या bilateral regional and global groupings and agreements involving India, ये इस चीज़ पे सवाल आता है कि india का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है या डिफेंस इंपोर्ट है वो किस तरह या किस डायरेक्शन में जा रहा है। क्योंकि पिछले कुछ सालों में, पिछले खासकर मोदी सरकार के आने के बाद से हम ये कह सकते हैं कि हिंदुस्तान डिफेंस में, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में कह सकते हैं, वो थोड़ा सा आत्मनिर्भर बनने की ज़्यादा कोशिश कर रहा है। कोशिश पहले भी करता था लेकिन अब वो ज़्यादा कोशिश कर रहा है। तो इस वीडियो में हम पहले ये देखेंगे कि जो ये एच ए एल का जहाज़ है Philippines को, वो कैसे बेचा जा रहा है, उसमें क्या खासियत है, साथ में india के चैलेंजेस क्या हैं, क्योंकि india अब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आ, आ रहा है, अपने आप को एक बड़ा एक प्लेयर के रूप में अपने आप को स्टैब्लिश करने जा रहा है। तो जो ऑलरेडी आप इस्टेब्लिश प्लेयर हैं, जैसे रशिया हो गया, अमेरिका हो गया, इसराइल हो गया, फ्रांस हो गया, जो india से बहुत अच्छे संबंध हैं, तो वो इसको कैसे लेंगे, क्या वो कंपटीशन के रूप में लेंगे या किस तरह लेंगे, या वो क्या मौका देंगे हिंदुस्तान को कि वो भी अपने आप को यहाँ इस्टेब्लिश कर सके, क्योंकि जो शेयर है वो तो कम हो जाएगा। ठीक है, तो उसके बारे में देखेंगे, india किस तरह से इस चैलेंज को हैंडल कर सकता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। साथ में हम ये देखेंगे कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट india का पिछले चार पाँच साल के अंदर किस तरह किस तरह रहा है और india किस तरह से उधर मूव किया है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, एक Online Course UppCS का 2022 के लिए Online Course हम आपको देते हैं, जिसमें आपको प्री प्लस mains की तैयारी कराई जाएगी, जो वीडियोस Pdf टेस्ट के माध्यम से आपको दी जाएगी। ठीक है, इसकी कोर्स की फ़ीस जो है बहुत ही नॉमिनल है, मात्र तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये फीस है और आप 8317040152 पे कॉल करके इस कोर्स की जानकारी ले सकते हैं। अगर कोई और दिक्कत हो तो भी आप आराम से कॉल करके उससे बात कर सकते हैं, इसमें कोई चार्जेस नहीं लगते हैं बात करने के। ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया कि जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच ए एल, उसका जो जहाज़ है dhruv, dhruv एम आर जिसे कहते हैं, खासकर जो ये नेवी के लिए बनाया गया है, उसको लेने के लिए इंडोनेशिया बहुत इंटरेस्टेड है, ठीक है। अब ये जो जहाज़ है जो कि इंडियन आर्मी ऑलरेडी यूज़ कर रही है, india में लगभग 300 dhruv helicopter है, चॉपर्स हैं इंडियन आर्मी के लिए, लेकिन इसको जो नेवी वेरिएंट है उसको Philippines लेना चाहता है। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या है कि इसी प्राइस टैग में जो जो कोट किया है एच ए एल ने, उसमें ही एक एच ए एल का भी जो जहाज़ है वो उन्होंने एच एयरबस ने भी अपने आप को वहाँ किया है, कोट किया है जहाज़ को। तो एच ए एल और एयरबस दोनों के बीच में कंपटीशन है, लेकिन इस कंपटीशन में आगे बढ़ने के लिए एच ए एल एक्स्ट्रा सर्विसेज देने को तैयार हो गया है, जैसे कि मेंटेनेंस पैकेज हो गया या स्पेयर पार्ट्स हो गए, असिस्टेंस हो गया। तो कुछ ऐसी डील एच ए एल बना रहा है जो कि एयरबस से उसको आगे रखने की अपने आप को कोशिश कर रहा है वो। अभी डील क्या होती है, Philippines किस तरह देखता है, क्योंकि फिलिप अभी एक समस्या और आ रही है कि कई बार ऐसा होता है कि कुछ कंट्रीज़ जब बाहर से कुछ अपने जहाज़ ले वगैरह लेते हैं तो अमेरिका या रशिया या यूरोप जो है उन कंट्रीज़ को सामान बेचने के लिए मना कर देते हैं। जैसे मान लीजिए कि अभी रशिया ने india को एस फोर हंड्रेड देने की कोशिश की है, दे, दे दिया था, डील जो हुई, तो अमेरिका सेंक्शन लगा रहा था रशिया के ऊपर कि अगर आप एस फोर हंड्रेड दोगे तो हम आप पे सेंक्शन लगा देंगे, या अमेरिका मना करता है। तो ऐसा कुछ Philippines के साथ भी होता है कि जब भी कोई हेलीकॉप्टर या वो बड़ा मिलिट्री का वो एक इंपोर्ट करते हैं, टेक्नोलॉजी इंपोर्ट करते हैं या ऐसा कोई वेपन इंपोर्ट करते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि अमेरिका हो गया या यूरोप हो गया, ये थोड़ा सा बैन लगाते हैं और ये कंट्रीज़ परचेज़ नहीं कर पाती हैं। तो india एयरबस जो है अमेरिका की है तो इसमें दिक्कत है, लेकिन india एक अलग से पार्टनर बन के आया है और india ने कई बार ऐसे जो प्रेशर को हैंडल किया है, इसलिए संभावना बन रही है कि india का जो dhruv है वो एयरबस से इस मामले में आगे निकल सकता है। अब आ, खासियत क्या है इस dhruv एयरक्राफ्ट की एच एल द्वारा बनाया गया, तो थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड है ये, ठीक है। अब सोफिस्टिकेटेड है बट बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है इसके अंदर, ठीक है। जैसे मैंने पहले कहा कि इंडियन आर्मी उसे ऑलरेडी यूज़ कर रही थी, dhruv एम के वन बन चुका है, पहले से बन चुका है। उस समय लगभग 40 से 50 करोड़ के बीच में इसकी लागत आती थी, लेकिन समय के साथ साथ इसमें चेंजेस किए गए, मॉडिफिकेशन किया गया, ग्लास कॉकपिट बनाया गया, एंटी वाइब्रेशन डंपर्स बनाए गए, जिससे इसकी कॉस्ट 70 करोड़ तक पहुंच गई है। और सुनने में आया है कि जो dhruv एम आर है, जो, जो ये नेवी का वेरिएंट है, उसको 110 करोड़ में पिच किया है इंडियन गवर्नमेंट ने, एच ए एल ने 110 करोड़ में पिच किया है इसके अंदर। तो काफ़ी बढ़िया है। ऑलरेडी इंडियन आर्मी का काफ़ी सक्सेसफुल जहाज हेलीकॉप्टर रहा है और नेवी में भी इससे काम काफ़ी बढ़िया रहा है।
अब कुछ चैलेंजेस इसके अंदर हैं। पहला चैलेंजेस क्या है आ, कि dhruv नो डाउट india में काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी ज़्यादा यूज़ भी हुआ है, साथ में कुछ और कंट्रीज़ में भी हुआ है, मालदीव्स हो गया, मॉरिशस हो गया, नेपाल हो गया। अभी बहुत कंट्रीज़ में नहीं यूज़ किया गया, लेकिन इन कंट्रीज़ में आ, इसमें ढूंढ इसमें यूज़ किया गया है, तो वहाँ से फीडबैक वगैरह आता रहता है, ठीक है। अच्छा, आप सबसे बड़ी दिक्कत ये आ रही है कि अभी भी जो india का जो ये dhruv है, इसके जो स्पेयर पार्ट्स हैं, जो इसके पार्ट्स हैं, हंड्रेड परसेंट india में नहीं बनते हैं। लगभग पचास साठ परसेंट तो india में ही पार्ट्स बनते हैं, बट पूरे पार्ट्स india में नहीं बनते हैं। अभी भी चाहे आपका इसराइल हो, चाहे वो फ्रांस हो या यूके हो, वहाँ से ये पार्ट्स बन के आते हैं dhruv helicopter के। अब ये बड़ा चैलेंज india के साथ ये है कि अगर इंडियन गवर्नमेंट को चाहती हैं कि वो एक्सपोर्ट में, वेपन एक्सपोर्ट में आगे जाएं, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट्स अपने देश में बनाने होंगे। अब dhruv का ही बात कर लेते हैं, मात्र पचास साठ परसेंट ही पार्ट्स हिंदुस्तान में बन रहे हैं, बाकी पार्ट्स बाहर बन रहे हैं। तो अगर इन केस अगर मान लीजिए कि यूके या इसराइल या फ्रांस बैन लगा दे कि नहीं आप पार्ट्स को बाहर नहीं बेच सकते हैं, तो फिर दिक्कत आ सकती है। तो इस चीज़ को एज अ चैलेंज, एक बहुत बड़ा चैलेंज है, छोटा चैलेंज नहीं है, तो भारत सरकार को उस पर देखना पड़ेगा इसके अंदर। अब बात करते हैं कि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट पिछले कुछ सालों में हुआ है तो वो क्या है। देखिए, इंपोर्ट की हम बात करते हैं तो पिछले कुछ सालों के अंदर भारत का इंपोर्ट लगातार गिरा है। सिपरी की रिपोर्ट आई है जिसमें ये बोला गया है कि भारत का जो जो इंपोर्ट है, जो जो कि आ, जो आ, आ, आयात करते हैं वेपन्स, आर्म्स, जो आर्मी के आर्म्स है, उसमें india ने लगभग तैंतीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, तैंतीस परसेंट की। अब ये तैंतीस परसेंट की जो गिरावट है ये एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़ी गिरावट है, क्योंकि ये शो कर रहा है कि हमारी जो डिपेंडेंसी रशिया के ऊपर है, फ्रांस के ऊपर है या इसराइल के ऊपर है, उसको कम करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि अभी देखा जाए तो दो हज़ार सोलह से बीस के बीच में india का जो इंपोर्ट है अभी भी लगभग फिफ्टी परसेंट जो है हम रशिया से ही अपना माल खरीद रहे हैं, फ्रांस से अट्ठारह परसेंट का माल खरीदते हैं, इसराइल से तेरह परसेंट का माल खरीद रहे हैं, लेकिन ये गिरावट देखने को मिली है। लेकिन अभी भी अच्छा खासा जो आ, india का इंपोर्ट है वो इन कंट्रीज से हो रहा है। दो हज़ार सोलह से बीस के बीच में india जो है वो सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर बना आर्म्स का, सेकंड लार्जेस्ट। इससे पहले वो फर्स्ट लार्जेस्ट था, लेकिन सऊदी अरब ने अप, अपने आप को फर्स्ट कर लिया, india सेकंड आ गया है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि जितना ये रैंक नीचे जाएगा उतना बेहतर रहेगा, ठीक है। फर्स्ट नंबर पे पहले india था, अब सऊदी अरब है। अब india का जो शेयर है वो मात्र नाइन पॉइंट फाइव परसेंट है ग्लोबल आर्म इंपोर्ट का, माना कि अभी बहुत बड़ा है, नाइन पॉइंट फाइव, मतलब कि जितना भी इंपोर्ट हो रहा है पूरी दुनिया में उसका नाइन पॉइंट फाइव परसेंट india अकेले इंपोर्ट कर रहा है। तो आप ये समझ सकते हो कि कितना पैसा india इस चीज़ में इन्वेस्ट कर रहा है, अपनी ज़रूरत की चीज़ें खरीद रहा है, ये ठीक है, क्योंकि हमारे पास दो नेबर्स ऐसे हैं जो बहुत ही नोटोरियस किस्म के हैं, यानी कि बहुत शरारती हैं, चाहे वो चाइना हो चाहे चाहे वो पाकिस्तान हो। तो india का दो फ्रंट में लड़ने के लिए india अपनी कैपेबिलिटीज़ को इन्हेंस कर रहा है, बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा वो इक्विपमेंट से वेपन्स चाहता है। वो ठीक है अपनी फ्रंट पे, लेकिन बहुत सारा पैसा हिंदुस्तान का जो कि डेवलपमेंट में हो सकता था इन्वेस्ट, वो भी बाहर जा रहा है। तो सिक्योरिटी वर्सेस डेवलपमेंट, इसका ये मैटर रहेगा, क्योंकि कहीं पर सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है तो कहीं पर डेवलपमेंट की ज़रूरत पड़ती है। india ऐसे गरीब कंट्री के लिए इन चीज़ों के बीच में बैलेंस करना अपने आप को बहुत ज़रूरी होता है। ये रिपोर्ट है टॉप फाइव इंपोर्टर्स की हम बात करते हैं तो अगर आप देखिए कि 2011 से 15 का जो कॉलम है उसमें देखिए कि india का जो इंपोर्ट शेयर है वो 14 परसेंट है, चौदह परसेंट है। ग्यारह से पंद्रह के बीच में फोर्टीन परसेंट का शेयर है और नंबर वन india थी, ठीक है। लेकिन जब हम देखेंगे सोलह से बीस के बीच में तो india का जो शेयर है वो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट पे हो गया और सऊदी अरब का ग्यारह परसेंट हो गया। तो india ने लगभग पाँच परसेंट की गिरावट हुई है इंपोर्ट के अंदर, जो ये शो करता है कि भारत सरकार, खासकर मोदी गवर्नमेंट आने के बाद जो कॉन्शियसली एफर्ट किया गया कि जान कि ऐसा कि किस तरह से चीज़ें ऐसे आइटम्स को इंपोर्ट ना किया जाए जो हम बना सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे वेपन्स हैं जो india अभी उस टेक्नोलॉजी को नहीं डेवलप कर पाया है, तो उसको तो इंपोर्ट अप करना सही है, लेकिन ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं जो india बना सकता है, गोलियां बना सकता है, छोटे हथियार बना सकता है, तो कम से कम हम उनको तो इंपोर्ट ना करें, वो तो हम बनाएं। इसीलिए कॉन्शियस एफर्ट किया गया। यही जो है, जो एफर्ट है, ये कोशिश है, वो आप यहाँ डाटा में देख रहे हो कि पिछले पाँच साल के अंदर पाँच परसेंट के गिरावट इंपोर्ट में हुई है। तो ये खासकर ये वो चीज़ें हुई होंगी जो छोटे लेवल पे या आसान टेक्नोलॉजी या पुरानी टेक्नोलॉजी के वेपन्स होंगे जो india अब बनाने की कोशिश कर रहा है। अच्छा, अब आ, india ने एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की कोशिश कर रही हैं। तो india ने, इंडियन सरकार ने बोला है कि हम 2025 तक लगभग 25 बिलियन डॉलर का जो है इन्वेस्टमेंट इस सेक्टर में करेंगे। 25 बिलियन का इन्वेस्टमेंट डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में 2025 तक के करने का एक प्लान भारत सरकार ने बनाया है। जैसे मैंने पहले कहा था कि india चाहता है कि अपने आप को इसमें एक बड़ा प्लेयर इस्टेब्लिश करे और नेट एक्सपोर्टर बने इन इन चीज़ों का, डिफेंस इक्विपमेंट का। तो ये india के लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन ऑलरेडी जब हम जब इस्टेब्लिश प्लेयर देखते हैं, जब फ्रांस है, इसराइल है, रशिया, खासकर ये जो तीन कंट्री है जिससे india के संबंध बहुत अच्छे हैं और india लगातार इनसे हथियार खरीदता रहता है और ये लोग भी टेक्नोलॉजी पे टेक्नोलॉजी देते रहते हैं, चाहे रफाल हो, चाहे एस फोर हंड्रेड हो, चाहे आपका ड्रोन का सिस्टम हो, चाहे है ना इस तरह के सिस्टम जो कि बिल्कुल state of the art technology रही हैं, जो दुनिया में किसी को नहीं बेचते थे, इन कंट्रीज़ ने india को बेचा है अपने साथ, ना सिर्फ बेचा है वेपन्स बल्कि ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी हुई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये transfer of technology in countries ने किया है। अब चूँकि india भी अब इसमें चाह रहा है कि वो आगे बढ़े, तो अब india किस तरह से इन चीज़ों को लेगा और ये कंट्रीज़ इसराइल, फ्रांस और यूके, रशिया, ये किस तरह से india की एंट्री को देखेंगे, ये काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग होगा, ठीक है। और इसलिए इसको डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकली भी हैंडल करना बहुत ज़रूरी हो जाएगा। ये बहुत सेंसिटिव विषय है, क्योंकि हम ये भी नहीं चाहते कि हमारे संबंध रशिया से, इसराइल से, फ्रांस से ख़राब हों। अगर इन, इन देशों से हमारे संबंध ख़राब हो गए तो हमें जो state of the art technology है वो नहीं मिल पाएगी, एडवांस चीज़ें नहीं मिल पाएंगी, और हम चाइना और पाकिस्तान को पुरानी टेक्नोलॉजी के माध्यम से चैलेंज नहीं कर पाएंगे, उनको रोक नहीं पाएंगे। तो हमें state of the art technology हमेशा चाहिए होगी, अपडेटेड टेक्नोलॉजी हमेशा चाहिए होगी, ठीक है। लेकिन उसी समय पे हम ये भी चाहते हैं कि हम हथियार में एक्सपोर्ट वाले कंट्री बने, इंपोर्ट पे ना रहें, नेट एक्सपोर्टर बने, जिससे कि हमें हमारा रेवेन्यू जनरेट हो सके, हमारे यहाँ जॉब जनरेट हो सके, हम कुछ पैसा भी कमा सकें। तो अब इन चीज़ों को बड़ा सेंसिटिव हैंडल करना पड़ेगा। इसके कुछ रास्ते हैं, जैसे कि india अकेला ना करके जॉइंट, जो जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग है उसमें जाए। जैसे ब्रह्मोस को india रशिया ने मिलकर डिज़ाइन किया और वो बेच रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, india के और रशिया का दोनों का फ़ायदा हो रहा है। तो जॉइंट, जॉइंट टेक्नोलॉजी में हम काम कर सकते हैं, हम इसराइल के साथ काम कर सकते हैं, फ्रांस के साथ काम कर सकते हैं, नई टेक्नोलॉजी बना सकते हैं, और जब वो हथियार बेचे जाएंगे तो दोनों कंट्रीज़ को फ़ायदा होगा। इससे क्या होगा कि कंपटीशन और कोऑपरेशन दोनों को हम बैलेंस कर ले जाएंगे। तो काफ़ी सेंसिटिव विषय है, देखिए किस तरह से होता है। बाकी हम बात करते हैं एक्सपोर्ट की बात करते हैं। तभी तो हम इंपोर्ट की बात की थी, इसमें हमने ये देखा कि पिछले पाँच साल के अंदर india फर्स्ट से गिर के सेकंड पे आ गया, जो कि अच्छा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। india ने थोड़ा सा अपना इंपोर्ट कम कर दिया, पाँच परसेंट कम कर दिया। लेकिन जब हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो india अभी काफ़ी पीछे चल रहा है। india का शेयर जो है वो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट हुआ है, पॉइंट ज़ीरो पूरे ग्लोबल में पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट, मतलब कि हम नाइन पॉइंट फाइव अगर करंट सिनेरियो में देखें तो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तो इंपोर्ट कर रहे हैं, बट हम एक्सपोर्ट करने की बात आते हैं तो मात्र ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट ही हम जो हैं वो एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि अभी हम बहुत बहुत छोटे हैं और बहुत ज़्यादा इसमें एफर्ट और चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हमारे अभी भी जो मार्केट है वो म्यांमार, श्रीलंका, मॉरिशस इसके ही इर्द गिर्द घूम रहा है। अभी हमारी जो रीच है बाकी बड़े देशों तक नहीं पहुँची है, तो हमें काफ़ी काम करना है, धीरे धीरे ही इस चीज़ में आगे बढ़ना है, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी स्टेब्लिश्ड प्लेयर हैं, तो उनसे कॉस्ट इफेक्टिव टेक्नोलॉजी बनानी पड़ेगी। ना सिर्फ टेक्नोलॉजी बहुत हाई एंड हो, बल्कि सस्ती भी होनी ज़रूरी है, जिससे जैसे हमने IT sector में किया है कि हमने अमेरिकन कंपनीज़ को या अमेरिकन लोगों को एक चीप सब्सटीट्यूट प्रोवाइड किया है, सस्ता सब्सटीट्यूट प्रोवाइड किया है, जो कि बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी, जो कि क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, बट जो प्राइस है बहुत सस्ता है। इसीलिए india में IT इतना आगे निकल गया। कुछ ऐसा ही हमें डिफेंस में करना पड़ेगा, जहाँ पर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ ना करते हुए हम सस्ता बेच पाएँ, और जब तक हम सस्ता नहीं बेचेंगे तब तक हम इतने बड़े मार्केट में कॉम्पिटिट नहीं कर पाएंगे। कुछ एक्सपोर्ट स्ट्रेटजीज भी india की रही हैं, जैसे कि india के जो तेजस विमान है, india उसको पिच कर रहा है। india का जो ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट है उसको india पिच कर रहा है। Arjun M K I one I one eight tank है, इसको india जो इंटरनेशनल मार्केट में पिच कर रहा है। Astra beyond visual range missile है, इसको india बेचने की कोशिश कर रहा है। पिनाका जो रॉकेट सिस्टम है उसको बेचने की कोशिश कर रहा है, जो एंटी टैंक में सिस्टम है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं india इनको बेचने की कोशिश कर रहा है, उसके लिए मार्केट ढूंढ रहा है जिससे कि रेवेन्यू जनरेट कर रहे थे। और india ने लगभग सत्तर हज़ार करोड़ रुपया बजट में रख दिया है किनारे एक दो हज़ार इक्कीस बाईस में सत्तर हज़ार करोड़, जिस जो कि सिर्फ और सिर्फ डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को डेवलप करने के काम आएगा। तो अच्छा खासा पैसा इंडियन सरकार ने रख दिया है। उम्मीद करते हैं कि पैसा लगातार इन्वेस्ट किया जाए जाएगा और बहुत समझदारी से पैसा खर्चा किया जाएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स प्राप्त हों। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आ गया होगा। आपने एक ओवरव्यू देख लिया कि india का एक्सपोर्ट कहाँ जा रहा है, इंपोर्ट कहाँ जा रहा है, चैलेंजेस क्या हैं इसके अंदर, कौन कौन सी कंट्रीज़ जो हैं वो इंटरेस्ट शो कर रही हैं। तो एक तरह से आपने एक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का india का आपने एक ओवरव्यू देख लिया है। बाकी कोर्स करने के पास दोस्तों UppCS 2022 के लिए Online Course चल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप 8317040152 पे कॉल करके इस कोर्स की जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।